नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित आज के इस वीडियो में हम एक संपादकीय और एक आलेख पर चर्चा करेंगे और यह संपादकीय और आलेख ये दोनों बिजनेस स्टैंडर्ड से लिए गए हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने संपादकीय की ओर। संपादकीय जिसका शीर्षक है ब्रेस फॉर रिटर्निंग माइग्रेशन। यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय समावेशी विकास और इससे उत्पन्न विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार क्या है? इसका आधार है ग्रामीण अर्थव्यवस्था संबंधी संकेत। अब देखिए कि कोविड 19 के आर्थिक प्रभाव में यह देखा गया कि शहरी अर्थव्यवस्था की अपेक्षा ग्रामीण अर्थव्यवस्था की भूमिका काफी सकारात्मक रही, परंतु उसी ग्रामीण अर्थव्यवस्था के संबंध में अब ऐसे संकेत मिल रहे हैं जो विरोधाभास उत्पन्न कर रहे हैं। आखिर ये विरोधाभास किस स्वरूप में है? तो यह दो स्वरूप में है, एक सकारात्मक और दूसरा ठीक उसके उलट, मतलब सकारात्मक से विपरीत एक दूसरा पक्ष। चलिए बात करते हैं पहले सकारात्मक पक्ष की। तो देखिए, मानसून की स्थिति काफी बेहतर रही है इस साल, और मानसून की स्थिति बेहतर रहने के कारण जो खरीफ की फसल है उससे संबंधित जो क्रियाकलाप हैं वह भी काफी बेहतर रहा, और उसकी बेहतरी के कारण यह देखा गया कि ग्रामीण क्षेत्रों की आय में वृद्धि हुई, और ग्रामीण क्षेत्रों की आय में वृद्धि होने के कारण ग्रामीण मांग में भी मजबूती देखी गई। जैसे देखिए कि दैनिक उपभोग से संबंधित जो उपभोक्ता वस्तुएं हैं उनकी मांग लॉकडाउन की अवधि में ग्रामीण क्षेत्रों में ज्यादा रही शहरी क्षेत्रों की तुलना में। अब इसके संबंध में दो कारण बताए जाते हैं। क्या? तो पहला तो रिवर्स माइग्रेशन। रिवर्स माइग्रेशन का मतलब क्या हुआ कि कोविड 19 के प्रसार को रोकने के लिए जब देशव्यापी स्तर पर लॉकडाउन की घोषणा की गई तो उस लॉकडाउन के प्रभाव स्वरूप अनेक औद्योगिक इकाइयां बंद हो गई। औद्योगिक इकाइयों के बंद होने के कारण उन इकाइयों में काम करने वाले मजदूरों के समक्ष रोजगार की समस्या उत्पन्न हुई, और रोजगार की समस्या उत्पन्न होने के कारण उनके जो आय है वह भी सीमित हो गए, या यूं कहें कि नगण्य हो गए। तो इसके कारण फिर वो अपने गांव की ओर वापस जाने को मजबूर हुए। यही जो उनकी वापसी हुई अपने गांव, अपने राज्य और अपने जिले की ओर, तो उसे यहां पर कहते हैं रिवर्स माइग्रेशन। तो क्या देखा गया कि एक रिवर्स माइग्रेशन मतलब ये कि जो मजदूर अपने गांव की ओर गए तो फिर ग्रामीण क्षेत्रों में इन मजदूरों के वापस आने के कारण उपभोक्ता वस्तुओं की मांग में वृद्धि हुई। और दूसरी बात यहां पर यह कि शहर में लॉकडाउन के नियमों का सख्ती से पालन करवाया जा रहा था, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में उतनी सख्ती से लॉकडाउन के नियमों का पालन नहीं करवाया जा रहा था। अब एक दूसरा आंकड़ा देखिए। दूसरा आंकड़ा यहां पर यह है कि चालू वित्त वर्ष मतलब 2020-21 की प्रथम तिमाही में क्या देखा गया कि जीडीपी में 23% की नकारात्मकता दर्ज की गई। अब यहां पर यह कि कृषि क्षेत्र में वही वृद्धि दर क्या रही, धनात्मक रही। तीसरे आंकड़े पर गौर करें कि वेतन संबंधी अगर आंकड़ों पर गौर किया जाए तो हम यहां पर क्या देखते हैं कि ग्रामीण क्षेत्र में जो मेहनताना है वह पिछले वर्ष के जून महीने से अगर इस वर्ष के जून महीने की तुलना की जाए तो उसमें कितने की वृद्धि दर्ज की गई, 8.7% की वृद्धि दर्ज की गई है। तो कुल मिलाकर हमने जो यहां पर स्थितियां देखी है, जैसे दैनिक उप-, दैनिक उपभोग से संबंधित उपभोक्ता वस्तुओं की मांग में वृद्धि, 2020-21 की प्रथम तिमाही में कृषि क्षेत्र में धनात्मक वृद्धि दर, वेतन संबंधी आंकड़ों में हम यहां पर क्या देख रहे हैं, 8.7% की वृद्धि पिछले जून महीने की तुलना में इस वर्ष के जून महीने की। तो इन सकारात्मक पक्षों के अलावा जो दूसरे पक्ष की बात कही जा रही है, जरा उस पर गौर कीजिए। दूसरा पक्ष यह है कि अगर एमजी नरेगा के अंतर्गत रोजगार मांगने वाले लोगों की संख्या पे गौर करें तो जून 2019 की तुलना में जून 2020 में 2.6 करोड़ अतिरिक्त रोजगार की मांग पैदा हुई। हालांकि सितंबर 2020 में अतिरिक्त रोजगार की मांग करने वाले लोगों की संख्या में कमी देखी गई जो थी 80 लाख, परंतु इसी सितंबर 2020 की तुलना अगर पिछले वर्ष के सितंबर 2019 से की जाए तो तुलनात्मक रूप से यह मांग ज्यादा है। वहीं हम यहां पर क्या देख रहे हैं कि दोपहिया वाहनों की बिक्री में तेजी हो रही है, लेकिन अब आंकड़े ऐसे आ रहे हैं कि जिस दोपहिया वाहनों की बिक्री में तेजी देखी गई थी अब धीरे-धीरे उसमें कमी देखी जा रही है। फिर आगे देखिए कि लॉकडाउन की अवधि में पीएम किसान योजना चलाई गई, उसके अलावा अन्य सब्सिडी से संबंधित कार्यक्रम भी चलाए गए। अब यहां पर क्या किया गया है कि जब लॉकडाउन की अवधि समाप्त हुई तो पीएम किसान योजना सहित अन्य जो योजनाएं चलाई जा रही थी उन योजनाओं को वित्त मंत्रालय के राहत पैकेज में ही शामिल कर लिया गया। अब इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यहां पर यह है कि जब वित्त मंत्रालय के द्वारा घोषित जो राहत पैकेज है उसी राहत पैकेज का हिस्सा अगर पीएम किसान योजना सहित अगर अन्य योजनाएं हो जाती हैं तो मतलब यह कि सरकार के द्वारा अतिरिक्त व्यय नहीं किया जा रहा है। और अगर सरकार अतिरिक्त व्यय नहीं कर रही है तो मतलब ये कि अगर वो व्यय नहीं हो रहा है तो उस व्यय में कमी के कारण ग्रामीण क्षेत्रों में जो मांग में वृद्धि देखी गई थी उस मांग में अब कमी आएगी। और देखिए कि सितंबर माह में कोरोना के मामलों में कमी देखी गई, परंतु सर्वाधिक प्रभावित जो 25 जिले देखे गए थे वह ग्रामीण थे। अब इन विरोधाभासों के बीच एक महत्वपूर्ण प्रश्न यह है कि रिवर्स माइग्रेंट का क्या होगा। आखिर यह प्रश्न क्यों किया जा रहा है? वह इसलिए क्योंकि एमजी नरेगा के अंतर्गत जिस अतिरिक्त रोजगार के मांग की वृद्धि हुई थी, उस अतिरिक्त रोजगार की मांग की वृद्धि का कारण था रिवर्स माइग्रेंट। और जो रिकॉर्ड उपज हुई है खरीफ के फसल की, तो उसको प्राप्त कराने में भी योगदान रहा है किसका? रिवर्स माइग्रेंट का। परंतु अब स्थिति ऐसी लग रही है कि एमजी नरेगा में फंड समाप्त हो रहा है और दूसरा फसल संबंधी कार्य भी अब समाप्त हो चुके हैं। तो अब एक ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है रिवर्स माइग्रेंट के समक्ष कि वो अब क्या करें। तो ऐसी स्थिति में उनका पुनः शहर की ओर आना संभव होगा और अगर वो शहर की ओर वापस आते हैं तो बड़े उत्पादन केंद्रों को या बड़े औद्योगिक इकाइयों को श्रमिकों की उपलब्धता होगी, मतलब उनके पास जो श्रमिकों की अभी कमी है वह कमी दूर हो जाएगी। और अगर ऐसा होता है तो यह बड़ा ही सकारात्मक होगा। वह किस दृष्टिकोण से? वह इस दृष्टिकोण से कि जो औद्योगिक इकाइयां हैं वह लगभग जो उनकी उत्पादन की क्षमता है अपनी उतनी उत्पादन क्षमता का वो अब प्रयोग कर पाएंगे। अगर ऐसा होता है तो, तो इससे आर्थिक क्रियाकलाप में वृद्धि होगी और फिर जो वृद्धि दर है उसमें भी तेजी देखी जाएगी। और इन सबसे यह होगा कि लोगों की आय में बढ़ोतरी होगी और जब लोगों की आय में बढ़ोतरी होगी तो फिर मांग में भी तेजी आएगी और मांग में तेजी आएगी तो फिर उसका असर मुद्रा स्फीति पर भी दिखेगा। तो आवश्यकता अब इस बात की है, चाहे वह केंद्र की सरकार हो चाहे वह राज्य की सरकार हो, इन दोनों सरकारों के द्वारा प्रवासी श्रमिकों के लिए एक ऐसी विधिक व्यवस्था की जाए जिसमें उनको विधिक रूप से सुरक्षा और विधिक रूप से संरक्षण मिले। तो इस प्रकार इस संपादकीय के द्वारा हमने यह देखा कि कोविड प्रभाव के बीच जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था मजबूती से उभरी उसमें विरोधाभास दिखता है और अगर यह विरोधाभास दिखता है तो फिर रिवर्स माइग्रेंट के लिए भी एक नई स्थिति या एक नई चुनौती उत्पन्न होगी। अब हम बढ़ते हैं अपने आलेख की ओर। ये रहा वह आलेख जिसका शीर्षक है a union of fiscally feeble states. यह आलेख जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय सरकारी बजट के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस आलेख को विस्तार के साथ। इस आलेख का आधार क्या है? इसका आधार है केंद्र एवं राज्यों की राजकोषीय स्थिति। देखिए, इसको विस्तार से जानने से पहले यह आवश्यक है कि हम कुछ अवधारणाओं को जानें। सबसे पहली बात बजट की।
तो अगर हम बजट की बात करते हैं तो हमें यह पता है कि बजट का निर्माण ना केवल केंद्र सरकार के द्वारा किया जाता है, बल्कि विभिन्न राज्यों की सरकार के द्वारा भी बजट का निर्माण किया जाता है। और केंद्र और राज्य जो बजट का निर्माण करते हैं तो उनको यह शक्ति प्राप्त हुई है भारत के संविधान से। बजट के अगर स्वरूप की बात करें तो फिर इसके दो भाग, एक बजट प्राप्ति और दूसरा बजट व्यय। वहीं बजट प्राप्ति के भी दो भाग, एक राजस्व प्राप्ति और दूसरा पूंजीगत प्राप्ति। ठीक उसी तरह व्यय के भी दो भाग, एक राजस्व व्यय और दूसरा पूंजीगत व्यय। अगर प्राप्ति के अंतर्गत हम राजस्व प्राप्ति की बात करें तो फिर इसके दो भाग, कर प्राप्ति मतलब दोनों प्रकार के कर, प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर। और वहीं अगर हम राजस्व प्राप्ति के दूसरे भाग की बात करें तो गैर कर राजस्व प्राप्ति जैसे शुल्क, जुर्माना आदि। वहीं अगर हम पूंजीगत प्राप्ति की बात करें तो एक ऋण पूंजीगत प्राप्ति जिसमें कि दोनों प्रकार के ऋण, आंतरिक ऋण और बाहरी ऋण। वहीं पूंजीगत प्राप्ति के अंतर्गत दूसरा जो भाग है वह है गैर ऋण पूंजीगत प्राप्ति, जिसका सबसे अच्छा उदाहरण है विनिवेश। देखते हैं बजट के व्यय भाग को। तो हमने पहले ही देख लिया है कि व्यय के दो भाग, राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय। राजस्व व्यय के अंतर्गत हम रखते हैं किसे? वेतन, पेंशन, आपदा व्यय आदि को। और पूंजीगत व्यय के अंतर्गत हम रखते हैं उस प्रकार के व्यय को जिसका उपयोग अवसंरचनात्मक निर्माण में किया जाता है। तो अब हमने यहां पर देख लिया कि बजट के अंतर्गत प्राप्ति और व्यय भाग होते हैं और प्राप्ति के अंतर्गत राजस्व प्राप्ति, पूंजीगत प्राप्ति और व्यय के अंतर्गत राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय। ये इस प्रकार का स्वरूप होता है बजट का। अगर हम बात करें राजकोषीय घाटे की, तो राजकोषीय घाटा का अर्थ होता है कि सरकार के कुल प्राप्ति की तुलना में कुल व्यय की अधिकता। वहीं उसे तकनीकी रूप में अगर हम कहें तो सरकार के कुल बाजार उधार जो होते हैं वह राजकोषीय घाटा माना जाता है। अब राजकोषीय घाटे की आदर्श स्थिति क्या होती है? उसकी आदर्श स्थिति होती है जीडीपी का तीन प्रतिशत। किसके अनुसार? एफआरबीएम एक्ट के अनुसार, मतलब fiscal responsibility and budget management act. वही अगर हम राजस्व घाटे की बात करें तो इसका अर्थ है कि सरकार के कुल राजस्व प्राप्ति की तुलना में सरकार के कुल राजस्व व्यय की अधिकता, वो क्या कहलाती है? वह कहलाती है राजस्व घाटा। यहां हम एक और अवधारणा समझते हैं। वह अवधारणा यह है कि जब बजट को प्रस्तुत किया जाता है तो बजट को प्रस्तुत करने के समय में जो विभिन्न प्रकार के घाटे होते हैं, चाहे वह राजकोषीय घाटा हो, राजस्व घाटा हो, प्राथमिक घाटा हो, तो इन घाटों का प्रदर्शन तीन स्वरूपों में किया जाता है। वह कैसे? तो देखिए, मान लीजिए कि 2017-18 वित्त वर्ष के लिए बजट को प्रस्तुत किया जा रहा है, तो 2017-18 वित्त वर्ष के लिए राजकोषीय घाटे के लक्ष्य का निर्धारण किया गया है। तो 2017-18 वित्त वर्ष के लिए जिस राजकोषीय घाटे के लक्ष्य का निर्धारण किया गया है उसके लिए जो शब्दावली प्रयोग की जाती है वह क्या होती है? वह होती है बजट अनुमान। अब अगले वित्त वर्ष मतलब 2018-19, तो इस अगले वित्त वर्ष के लिए जब बजट को प्रस्तुत किया जाता है तो 2017-18 के लिए जो राजकोषीय घाटे का लक्ष्य था उसमें क्या होता है? उसमें संशोधन होता है। तो 2018-19 में 2017-18 के राजकोषीय घाटे के लक्ष्य को क्या कहा जाता है? संशोधित अनुमान। और फिर कुछ समय के पश्चात उस संशोधित अनुमान से संबंधित वास्तविक आंकड़े आते हैं, तो फिर वह क्या कहलाता है? वह कहलाता है इस उदाहरण में 2017-18 का राजकोषीय घाटे से संबंधित वास्तविक आंकड़ा। अब हमने अभी जितनी भी अवधारणाओं को समझा वह जानना इसलिए जरूरी था क्योंकि आलेख में उनकी चर्चा की गई है। यह जो आलेख है उसमें चर्चा के तीन आधार हैं। पहला राजकोषीय अनुशासन, दूसरा बजट आकार और तीसरा राजस्व वृद्धि। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं राजकोषीय अनुशासन। आलेख में यह बात कही जा रही है कि चाहे वह केंद्र की सरकार हो चाहे वह राज्य की सरकार हो, दोनों सरकारों के द्वारा राजकोषीय अनुशासन का पालन नहीं किया जा रहा है। वह कैसे? तो देखिए, केंद्र सरकार की अगर बात करें तो राजस्व प्राप्ति के संदर्भ में दो वित्त वर्ष का उदाहरण लिया गया है, 2018-19 और 2019-20। 2018-19 में केंद्र सरकार की जो वास्तविक राजस्व प्राप्ति थी वह वास्तविक राजस्व प्राप्ति संशोधित अनुमान की तुलना में 10% कम थी। और 2019-20 में केंद्र सरकार की जो वास्तविक राजस्व प्राप्ति थी वह संशोधित अनुमान से 9% कम थी। तो यहां पर हमने किसको देखा? राजस्व प्राप्ति को देखा। वहीं अब हम देखते हैं जरा व्यय पक्ष को। तो फिर केंद्र सरकार के लिए दो वर्ष मतलब 2018-19 और 2019-20 के संदर्भ में जरा व्यय पक्ष पर गौर कीजिए। 2018-19 में जो व्यय का लक्ष्य रखा गया था तो राजस्व व्यय के संदर्भ में उसमें कितने की कमी हुई? 6% की कमी हुई। और पूंजीगत व्यय के लक्ष्य के संदर्भ में कितनी कमी हुई? 3% की कमी हुई। किसके द्वारा यह कमी की गई? केंद्र सरकार के द्वारा यह कमी की गई। तो अब देखिए, ध्यान से सुनिएगा, मान लीजिए कि किसी योजना के लिए आवश्यक राशि है 100 रुपए, ठीक।
अब सरकार यह करे कि उस पर नब्बे रुपए ही खर्च करे तो क्या होगा? तो होगा यह कि योजना निश्चित समयावधि में पूरी नहीं होगी और सरकार के कार्य पर भी उंगली उठेगी। तो सरकार यह करती है कि राजकोषीय गणना में तो नब्बे रुपए ही दिखाती है, परंतु यह जो दस रुपए का अंतर है, इस दस रुपए को उस माध्यम से प्राप्त करती है जो राजकोषीय गणना का भाग नहीं है, जैसे सार्वजनिक उपक्रम के माध्यम से उधार को प्राप्त करके। तो इसका लाभ क्या होता है? इसका लाभ यह होता है कि राजकोषीय घाटा लगभग अनुशासित दिखता है। यही कारण है कि 2018-19 के वित्त वर्ष में राजकोषीय घाटा जीडीपी का 3.4 परसेंट है, जो संशोधित अनुमान के बराबर है। लेकिन केंद्र की सरकार ने 2019-20 में व्यय प्रबंधन में इस आधार का सहारा नहीं लिया। तो परिणाम क्या निकला? परिणाम यह निकला कि संशोधित अनुमान, ध्यान दीजिएगा, संशोधित अनुमान कितना था राजकोषीय घाटे का? 3.8 परसेंट ऑफ जीडीपी, और वास्तविक आंकड़े क्या निकले? 4.6 परसेंट ऑफ जीडीपी। तो यह तो हमने बात की केंद्र के दोनों पक्ष की, प्राप्ति पक्ष की भी और व्यय पक्ष की भी। अब जरा बात करते हैं राज्य की। तो राज्य के प्राप्ति पक्ष पर आते हैं, वही दो वर्ष में। तो 2018-19 में राज्यों का जो वास्तविक राजस्व प्राप्ति है वह कितना रहा? संशोधित अनुमान की तुलना में 8% कम। और 2019-20 में वास्तविक राजस्व प्राप्ति क्या है? संशोधित अनुमान की तुलना में 6% कम रहा। वहीं अगर फिर 2018-19 और 2019-20 इन दोनों वित्त वर्ष में अगर हम व्यय पक्ष पर गौर करें तो देखिए कि जो व्यय का लक्ष्य था उस व्यय लक्ष्य में राजस्व व्यय में कितना हुआ? 6% की कमी देखी गई। और पूंजीगत व्यय में क्या देखा गया? 18% की कमी देखी गई। तो परिणाम क्या रहा कि जो राजकोषीय घाटा जिसका अनुमान लगाया जा रहा था 2.9% ऑफ जीडीपी, वह कितना रहा? 2.4% ऑफ जीडीपी। और वहीं 2019-20 के अगर व्यय लक्ष्य की बात करें तो देखिए राजस्व व्यय में कितने परसेंट की कमी आई? 11% की। और पूंजीगत व्यय में कितने परसेंट की कमी आई? 14% की। और परिणाम क्या रहा कि राजकोषीय घाटा जिसका अनुमान लगाया जा रहा था 3.2% ऑफ जीडीपी, वास्तविक की तरह 2.6% ऑफ जीडीपी। अब देखिए बजट प्राप्ति और बजट व्यय।
इसके दोनों के जो लक्ष्य रखे गए, तो हम यहां पर क्या देख रहे हैं, इन दोनों लक्ष्यों की प्राप्ति में केंद्र और राज्य सरकार ये दोनों विफल रहे हैं। आखिर इसका कारण क्या है? इसका कारण आलेख में यह बताया जा रहा है कि बजट निर्माण के लिए जिन आंकड़ों को आधार बनाया जाता है उसमें शुद्धता की कमी, मतलब उसमें एक्यूरेसी नहीं है। तो और जब इनके आधार पर आगामी वित्त वर्ष के लिए व्यय कार्यक्रम की घोषणा की जाती है, परंतु जब राजस्व प्राप्ति की बात आती है तो राजस्व की प्राप्ति जितना अनुमान लगाया जाता है उतना राजस्व की प्राप्ति नहीं होती है। तो फिर क्या करती है दोनों सरकारें? दोनों सरकारें व्यय पर रोक लगा देती हैं। और व्यय पर रोक लगाने का यहां पर क्या कारण है? व्यय पर रोक लगाने का एक ही कारण है कि जो राजकोषीय घाटा है वह ज्यादा बढ़ा हुआ ना दिखे, मतलब राजकोषीय घाटा नियंत्रित दिखे। तो इस प्रकार हमने अभी यहां पर राजकोषीय अनुशासन की बात की। अब हम बढ़ते हैं बजट आकार की ओर। देखिए यहां दो अवधि लेते हैं बजट आकार के अंतर्गत, एक 2011-12 से 2017-18 और दूसरा 2017-18 के बाद। 2011-12 से 2017-18 की इस अवधि में क्या देखा गया? यह देखा गया कि राज्य के जो बजट का आकार है उसमें वृद्धि धीमी गति से ही सही लेकिन ज्यादा हो रही थी केंद्रीय बजट की तुलना में। राज्य के बजट में वृद्धि की दर कितनी थी? 11% से 19% के बीच, जबकि केंद्र के जो बजट है उसके आकार में वृद्धि की दर क्या रही थी? 8 से 16% के बीच। जबकि 2017-18 के बाद से यह देखा गया कि राज्य के बजट आकार की वृद्धि में कमी हुई है। उसका कारण क्या है? उसका कारण है कि 1 जुलाई 2017 से जो जीएसटी की शुरुआत की गई तो राज्यों ने अपने अनुमानित राजस्व वृद्धि का अनुमान कम लगाया और फिर उसी के अनुसार उन्होंने क्या किया, व्यय भी कम किया। तो जब राजस्व वृद्धि के अनुमान को कम लगाते हैं, व्यय का भी आप उस पर कम करते हैं, तो क्या होता है कि स्वतः जो बजट का आकार वह क्या हो जाएगा, वह कम हो जाएगा। वहीं 2017-18 के बाद अगर केंद्र के बजट के आकार की वृद्धि की बात करें तो वह कितना है, 8 से 16%। और संभावना यह भी है कि आगे के वित्तीय वर्षों में यह जो हम प्रवृत्ति देख रहे हैं यह प्रवृत्ति वैसे ही मौजूद रहेगी, मतलब राज्यों के द्वारा जो व्यय पक्ष है उसमें और कमी देखने को मिल सकती है, ऐसी संभावना है। अब हम बात करते हैं अपने तीसरे आधार की, जो आलेख का तीसरा आधार है वह क्या है, वह है राजस्व वृद्धि। फिर यहां भी दो अवधियां हैं, एक 2011-12 से 2018-19 और दूसरा 2019-20। 2011-12 से 2018-19 की इस अवधि में क्या देखा गया कि राज्य के कर राजस्व में जो वृद्धि है वह 7% से भी कम रही, जबकि केंद्र के कर राजस्व में वृद्धि वह दो अंकों में मौजूद रही।
जबकि 2019-20 अगर इस वित्त वर्ष की हम बात करें तो राजस्व में गिरावट देखी गई, चाहे वो केंद्र सरकार की राजस्व में गिरावट हो चाहे वह राज्य सरकार के राजस्व में गिरावट की बात हो। तो केंद्र सरकार के राजस्व में कितनी गिरावट हुई? तीन प्रतिशत से अधिक। और राज्य के राजस्व गिरावट की अगर तुलना केंद्र के राजस्व गिरावट से करें तो फिर यह ज्यादा है, मतलब यह कि केंद्र की तुलना में राज्य के राजस्व गिरावट के आंकड़े ज्यादा हैं। तो अगर हम इन तीनों की समीक्षा करें तो समीक्षा करने पर हम यह कह सकते हैं कि अर्थव्यवस्था के महत्वपूर्ण क्षेत्र कौन-कौन से? स्वास्थ्य, शिक्षा, कौशल विकास। तो ये जो क्षेत्र है, इन क्षेत्रों में राज्य ज्यादा व्यय करता है, राज्य ज्यादा खर्च करता है। और अगर राज्य का बजट व्यय घटता चला जाएगा तो फिर इन क्षेत्रों को आवंटित होने वाली राशि भी क्या हो जाएगी? वह घटती चली जाएगी। अगर इन क्षेत्रों में आवंटित राशि में समय के साथ-साथ कमी होती है तो फिर यह देश की वृद्धि को भी प्रभावित करेगा। तो मतलब यहां पर यह है कि अगर राज्य के अपने राजस्व प्रवाह में सुधार नहीं होता है, राजस्व प्रवाह में वृद्धि नहीं होती है, तो फिर यह खुद राज्य के वित्तीय ताकत और उसकी राजकोषीय स्वायत्तता को भी प्रभावित करेगी। यह सही है कि राजकोषीय अनुशासन को, चाहे वह केंद्र की सरकार हो चाहे वह राज्य की सरकार हो, दोनों सरकारों के द्वारा राजकोषीय अनुशासन के लक्ष्य को प्राप्त किया जाए। परंतु राजकोषीय अनुशासन के लक्ष्य को प्राप्त करने में जो व्यय का भाग होता है, जो व्यय का पक्ष होता है, उसको कम कर देना यह किसी भी दृष्टिकोण से उचित नहीं है, क्योंकि अगर व्यय के पक्ष को कम किया जाता है तो फिर यह विकास की प्रक्रिया को बाधित करेगा। तो आवश्यकता इस बात की है कि राज्य अपने वित्तीय ताकत को बढ़ाने के लिए और राजकोषीय स्वायत्तता को प्राप्त करने के लिए ज्यादा से ज्यादा संसाधनों का सृजन करे या संसाधनों के सृजन का प्रयास करे। जैसे स्थानीय आधार पर उद्योग का विकास करे, जैसे वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, जैसे पंचायत व्यवस्था में मौजूद जो कर प्रणाली है उसमें सुधार करे। इस प्रकार इस आलेख के माध्यम से हमने यह देखा कि केंद्र एवं राज्य सरकारों के द्वारा वित्तीय अनुशासन के लक्ष्य को प्राप्त करने पर ज्यादा जोर दिया जा रहा है, जो विकास की प्रक्रिया के लिए उचित नहीं है। यह रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि प्राथमिक प्राप्ति की तुलना में कुल व्यय की अधिकता को कहते हैं। चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए राजकोषीय घाटा, ऑप्शन बी राजस्व घाटा, ऑप्शन सी प्राथमिक घाटा, ऑप्शन डी बजट घाटा। इसके अतिरिक्त इस प्रश्न पर भी गौर कीजिए। देश की सतत वृद्धि के लिए यह आवश्यक है कि राज्य राजकोषीय स्वायत्त हो। कथन की समीक्षा करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.